विवाह उत्सव की वर्ष गांठ के फलस्वरूप इराधार साम्रत चर्चा नाकपुर के इस गुप्त व्रंदावन में हम आप सब के मध्य में प्रगट हो रही है यह हमारा परमसोगाग्य है आज हमारे लाल जी के ब्या की वर्ष गांठ है बहुत कम लोगों को पता है कि हमारे ठाकुर जी ब्यायत है आए है चार वर्ष के लाला है लेकिन ब्याय गयो है और हमारी श्यामा जू किशोरी जू जो की नाकपुर में श्री राधा निवास जहां पर वर्षों से वरंदावन को प्रकट कर रही है और ऐसा भी कहा जाए तो कोई अतिश युक्ती नहीं कितने जनों को तो श्री किशोरी जी ने नाकपुर बुलाकर के वरंदावन रस दिया है जो वरंदावन जाकर के नहीं पाया कहियों ने तो वो नाकपुर आके पाया ऐसे नाकपुर में विराजमान हमारी श्यामा जू है और ये नाकपुर तो हम सब के लिए है उनके लिए तो ये प्रकट अप्रकट वरंदावन ह की विराजमान है उसी श्रंखला में उसी कड़ी में पिछले साल भी यहां पर यह मंगल उत्सव हुआ ब्रज चर्चा ब्रज रस चर्चा किशोरी जी की मंगल चर्चा हम आप सब ने श्रवन की और इस वर्ष भी वही चर्चा श्रवनार्थ हम आप सब बेटे हैं हुआ है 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 आज लाल जी का ब्या उत्सव ब्यावला सुब़ राधा निवास में सुसंपन हुआ उसका उसकी वर्ष गांट हुई और वर्ष गांट में जो वस्तविक वर्ष गांट होनी 2 वैसी हुई कैसी एक वर्ष जब होते हैं ब्याको तो प्रियतम और प्रियतमा आपस में एक दूसरे के प्रती प्रेम भाव उत्पन्न करते हैं सारे दोश दूर्गण आदी सबको विचार ना करते हुए अपना प्रेम उद्गार सुनाते हैं कि एक वर्ष से आप हमारे संग हो आपके आने से हमां क्या-क्या लाब हुए यह सब पती पतनी आपस में चर्चा करते हैं और आपस में ना भी करते हूं तो सब जो लोग भी ब आया ये बढ़िया हुआ ऐसा ऐसा आज वही सब हुआ सुबाध शोडश गीत के माध्यम से श्री किषोरी जी ठाकुर जी के प्रेमुदगार प्रगट कर रही है ओ ठाकुर जी नहले पर धहला दे रहे हैं किषोरी जी यदि एक सुक्ष मेभाव कहें तो ठाकुर जी उससे उ प्रसंसा की तो ठीक है इसने जादा कर दी इससे थोड़ी कम इसकी मैं करूंगा अगर इसने मेरी बहुत प्रसंसा की है तो उससे थोड़ी कम मैं उसकी करूंगा जादा नहीं करूंगा यह मानवी स्वभाव है लेकिन प्रेम का स्वभाव श्री किशोरी जी और ठाकुर जी कि किशोरिजी यदि कुछ भाव कह रहीं, ठाकुर जी अगले पंग्ती में अगले पद में इंतेार कर रहे हैं हमें बोलवे को मौका early time में आ पसे उचों भाव कहेंगे एक दूसरे कु महान बता रहे है, एक दूसरे कुश्रीष्द की बता रहे हैं प्रेम में अपने सुख का विचार तो है यह नहीं न प्रेम में तो जो हमारे तत सुखे सुखे त्वम हमारा प्रेम ही जिसमें सुखी अच्छा देखो गोपियों का कृष्ण के प्रती प्रेम और श्री कृष्ण किशोरी जी का प्रेम दोनों में अंतर है ठाकुर जी और गोपियों के प्रेम के बीच में भाव ऐसा है कि ठाकुर जी को जो रुचिकर लगे वो गोपियों को लगना चाहिए गोपियां कहती है ज़िए हमको रुलाने से ज़िए आपको आनन दाता तो हम रोहेंगी आप सुखी रहो बस लेकिन किशोरी जी और ठाकुर जी के प्रेम में क्या है बोले जिससे किशोरी जी रीजे हम वो क्रिया करें किशोरी जी अब यही बाव जिससे ठाकुर जी रीजे हम वो लीला करें जिसमें शाम सुन्दर प्रसन्न है उसमें किशोरी जी प्रसन्न है जिसमें किशोरी जी को सुक लगे वामे ठाकुर जी प्रसन्न गोवर्धन लीला कल भी मैंने सुनाई थी कता के प्रारम में उसमें भी प्रधान्ता यही थी कि श्री जी के दरशन के हित के लिए ठाकुर जी ने साथ दिन साथ रात्री परियंत गोवर्धन नात को धारण किया हमारे वरिजवरंदावन में निकुंज कुंज निकुंज और निभृत निकुंज यह तीन लीलाएं हैं कुंज लीला वो हैं जो अधिकतार कथाओं में सब जगे सुनाई जाती है सब लोग सुनते हैं कुंज में सब का प्रवेश है पर निकुंज में निकुंज में सबका प्रवेश नहीं है निकुंज में शाम, सुंदर, किशोरी जी, सखियां और सखा पर निब्रित निकुंज में तो केवल शाम, सुंदर और किशोरी जी और जिसको वो चाहें उसको प्रवेश तो कुंज की लीला जब गोवर्धन की है तो उसमें सब ब्रजवासी है ठाकुर जी भी है किशोरी जी भी है पर निकुंज की लीला में जब गोवर्धन नात को धारन कर रहे हैं तो वहाँ पर केवल किशोरी जी ठाकुर जी और अस्ट सक्षिया है और दो चार सखा हो रहे हैं जो रो रो के विचारी आ गए भीतर ठाकुर जी हमूँ ले चलो हो मैं क्यों छोड़ जा रहे हो लेकिन निब्रित निकुंज में केवल शामा शाम और कोई नहीं वह भी गोबर्धन लीला में हुआ है कि जहां कोई भी नहीं था अकेली ठाकुर जी खड़े हो और सामने अकेली श्री जी खड़ी है और ये लीला इतनी अदवुत समपादित होई एक चंद्रा वली नाम की गोपी है तो ठाकुर जी तो ऐसे हैं कि ठाकुर जी सब को सुख देते हैं जितनी भी गोपियां चाहिए वो ललता विशाका बले ही मुँपे खूब गारी गलोज होती हों एक दूसरे को मार पीट करवे को भाव रखते हों लेकिन एकान्त में ठाकुर जी उनको भी सुक देने जाते अब लोग इसमें मन में विचार कर सकते हैं कि ठाकुर जी सबको सुक क्यों देते हैं वो सबको सुक इस भाव से नहीं देते कि वो सुन्दर है या उसका गुण अच्छा है या उसका भाव अच्छा है ठाकुर जी को ये भाव लगता है कि ये ललता है, ये विशाका है, ये चंद्रावली है, आदी-आदी सकिया है किसी ना किसी रूप में श्री जी के समी परेती है ये ठाकुर जी के चरण स्परश करती है, ये किशोरी जी के चमण डोराती है कि शुरी जी का श्रिंगार करती है इस बात से ठाकुर जी रीज के उनको भी सुख देने जाते हैं उनके संग भी लीला करते हैं केबल इसलिए क्योंकि उनका श्री जी से संबंद है श्री जी के संमुक तो ठाकुर जी नहीं करते लेकिन एकांट में कभी कोई गोपी कहे कि मेरे घर भी नेक प्रशाथ पा जाओ नेक मोकुवी सेवा को अवसर प्रदान करो मैं भी आपके चरणन में कुम-कुम लगाऊं मैं भी आपको इत्र अर्पित करूं मैं भी आपको श्रंगार करूं तो ठाकुर जी कभी-कभी समय मिलने पर गोपियों के पास भी सुख देने जाते हैं। ये देखो, अब आपको पहले ही बताओ, ये निब्रित निकुंज की लीला है। इसलिए शंशे हिर्दय में उत्पन्न नहीं होना चाहिए, ध्यान से सुनियेगा। ठाकुर जी की लीला पर कभी शंशे मत कर आपको अपराद नहीं लगेगा, बताने वाले को अपराद लगेगा। इसलिए मैं बहुत डर्डर के सुना रहा हूँ। निब्रित निकुंज में एक दिन चंद्रा वली ने ठाकुर जी को आमंत्रत किया। तो श्री जी के सामने तो लाल जी इशारो कर रहे है बोले, ये चली जाएंगे, तब आएंगे। श्री जी चली गई, सब सकीयां चली गई, चंद्रा वली अपने घर को गई। इतने मैय श्री जी को ठाकुर जी की याद आ गई और निब्रित निकुँज को ऐसा भाव है कि अगर ये शोधा के बगल में भी ठाकुर जी पौड़े हैं और अरदरात्री में भी श्री जी कुछ स्मर्ण है जाए और ठाकुर जी दोड़ के भागे हैं मैया के बगल में तक्या धर जाएं बोले कि सुबह उठेगी तो कहीं दांटे नहीं ओ श्री जी बुला रही है मुग को जानो तो पड़ेगो अब यह निप्रित नुकुंज की लिलाए सब को बताने वाली नहीं है लेकिन यहां सब अधिकारी बढ़ें इसलिए सुना रहा हूँ यहां चंद्रावली ठाकुर जी की सेवा कर रही है अपने हातों से प्रशाद पवा रही है पंखा जल रही है चरणों में केसर चंदन लगा रही है और चंद्रावली का जो प्रिये इत्र है वो ठाकुर जी को अरुपित कर रही है और इतने में ही श्री जी ने ठाकुर जी को याद कर लिया जैसी श्री जी इस्मरण करती है न ठाकुर जी लोग कितने हिचकी आती है लेकिन हमारे शाम संदर के रोएं खड़े होते हैं तो समझ जाते हैं श्री जी बुला रही है ठाकुर जी विचलेत हो गये चंद्रावली बूली कहा भै हो ब critics बूले श्री जी बुला रही है श्री जी को याद आ रही है अच्छा इस्मृति भी एक प्रकार की वेदना है हम किसी का स्मरण करें वह भी तो एक वेदना होती है न एक कष्ट होता उस समय लगता है कि जिसको हम स्मरण कर रहे हैं वो सामने तच्छन आ जाए इतनी भी वेदना श्री जी को हो ये शाम संदर को प्रिय नहीं ठाक उर्जी बोले चंद्रावली मुझे को जानो पड़ेगो चंद्रावली भूली भूल मरोगे क्यों कुम कुम केसर लगो है और मेरो इत्र लगो है श्री जी मेरे इत्र की सुगंद जाने यदि उनको पतो चल गही तुम यहाते गए हो बहुत मारेंगी आज रूट के बैज जाएंगी बड़ो मान करेंगी ठाक उर्जी बोले आप जो ओगो सो देखेंगे आप तो हमें दोड़न देओ ठाक उर्जी दोड़ करके और महराज जा रहे हैं गिरज परवत श्री गिरिवर परवत जो है न यही निभित नकुझ का एकांति ठाकुर जी का कुझ है यहीं पर लीला करते हैं शाम सुंदर और ठाकुर श्री जी अब जो हम गिर्जी का दर्शन करते हैं तो बचारे अब बहुत छोटे रोज तिल भर प्रत्वी में जा रहे हैं नहीं तो सखन कुझ के गिरिराज जी का वरणन आप कभी गर्ग समिता में पढ़िएगा गिरिराज जी में कितनी सुंदर-सुंदर गुफाएं हैं, कुझ हैं, लता गुल्म हैं जरने हैं सब विद्यमान हैं क्योंकि श्री जी को सुख देने के लिए श्री गोवरधन ना थे बहुत ध्यान से सुनना थाकुर जी दोड़े और जैसे ही थाकुर जी दोड़े गिरिराज परवत के उपर हैके देखो श्री जी उपर खड़ी है इतने में श्री जी को सुगंधी आने लगी और सुगंधी तो आई आई चंदन केसर लगे बहे चरणन में छापे और पड़ गए गिर्राज जी पे और वरणन आता है ठाकुर जी दो पाउं से नहीं दोड़े हैं शीक घृप पहुचने के लिए जैसे बंदर चार पामन से दोड़े हैं ऐसे ठाकुर जी दो चरण और दो हाथन से दोड़ रहे हैं इतने में ही ठाकुर जी ने पीछे मुड़ के देगी तो पूरे गिर्राज परवत पर वो चंदन चिन अंकित हो गए इत्र की सुगंदी आ रही थी ठाकुर जी बोले आज तो श्री जी बड़ो मान करेंगी और बड़ो मान जब करें तब बहुत मुश्किल होए रहे जाबे में तब ठाकुर जी ने इंद्र को इशारों कियो ए इंद्र चल्दी सफाई कर श्री जी आवेवारी है श्री जी कहीं आ गई और आकर के उनने इस चंदन छापे देख लिए हमारी इत्री की सुगंदी अगर उनको आ गई तो आज बड़ो मान करेंगी इंद्र हमारी लाज बचा इतने महीं गड़्गड करके गाले काले बादल आ गए आकर के गोवरधन परवत के उपर रिम जिम रिम जिम बरशा कर जैसे ही जोर की बारिश भाई श्री जी के चरण चिन्नों को मिटाने के लिए इतने महीं श्री जी का महां आगमन हुआ अब श्री जी जैसे आई उपर से वर्षा गिर रही थी ठाकुर जी बोले अरे ये बिंदू श्री जी को श्रम देंगे इतने महीं अपने चरण चिन्न छुपावे को अपने जो लीला है वाकू प्रकट श्री जी के सामने ना हो वाके लिए ठाकुर जी ने श्री जी के श्रम को दूर करने के लिए अपने बाम हस्त के कन्य उंगली पर गिर्याज परवत को धारन कर लियो और एक बुजासे श्री जी के गले में गलवईयां डाल करके खड़े आगे ये निप्रित निकुंज का गिरिवर धारन लीला है अब माँ श्री जी करें कहां गए पो कहीं न अब तो कछुपत ही ना चलेगी क्योंकि चिन्विल ने सब दुल गए अब श्री जी को कहा पता चलेगी ऐसे शाम सुन्दर ये गोवरधन धारन लीला में अधिकतर भाव श्री जी की प्रसंदता है तो कल जो हमने सुने थे वो निकुंज की गोवरधन धारन लीला थी आज जो उमने सुनी हैं ये आज की निबृत निकुंज में गोवर्दन धारन लीला है दौनों में श्री जी को सुख देने के लिए ठाकुर जी ने गिर्राज जी धारन किये इसलिए हमारे प्यारे गिर्दय के ठाकुर जी गिर्दर ला ले इस श्री जी को सुख देवे के काजे ही ऐसे खड़े हैं इसलिए इनको नाम ही श्री नाथ है श्री याने श्री राधा उनके जो नाथ हैं वही श्री नाथ है अभी हम लोगों का प्रवेश कुञ्ज में हैं भक्ति भाव और इन रसिक जनों की मानी सुनकर के बंदों अपने चित में अपने हिर्दे में श्री जी और ठाकुर जी की लीला को स्मरण करनों चाहिए और उस से प्रयास करना चाहिए अब कुझ से धीरे धीरे हम निकुझ में जाएं और निकुझ से धीरे धीरे निबृत निकुझ की प्राप्ति हो निप्रित निकुंज क्या है निप्रित निकुंज में केवल शाम, सुन्दर और किशोरी जी हैं और कोई नहीं है हमारे वरंदावन में कहते हैं कि वरंदावन में जो प्रान त्याग देता है न उसको स्वर्ग नर्क और वैकुंठ गोलों कि ये सब नहीं मिलते तो वो ले वरंदावन में प्राण त्यागने वाला व्यक्ति अप्रकट वरंदावन में प्रवेश कर जाता है अप्रकट वरंदावन का रूप सुनू कैसा रूप है अप्रकट वरंदावन का अभी जो वरंदावन आप देख रहे हो ऐसा ही है अप्रकट वरंदावन बस अप्रकट वरंदावन में ये है कि श्री बिहारी जी रादावल्लब जी रादरमन जी मंदिरन में नावेटे भार डोल ले हैं वो लीला करते हुए गूम रहे हैं रसिक शिरोमनी, स्वामी शी हरदाज जी महाराज, श्री हितरवंश महाप्रभू, श्री गोपाल भटको स्वामी, श्री मदुसूदन पाद सरस्वती ये सब लोग उस अप्रकट वरंदावन में विचरण करते हैं इसलिए हमारे यहाँ ब्रज में अब तो ऐसा नहीं है पर हमने रसिक जनों से सुना हैं कि प्राचीन वरंदावन में जब किसी व्यक्ती के प्राण छूट जाते थे तो वरंदावन के ब्रजवासी, मृदंग और साजवाज लेकर के यमुना तट पर जाते थे और वहाँ जब अन्तेष्टी संसकार चलता था ना उतनी देर पद गायन करते थे बहुत सुन्दर पद है हरिदासी परंपरा के लोग आसावरी राग में इस पद का कायन करते हैं यह पद एक पंग्ती बताने के लिए ही गा रहा हूं लेकिन अब इतना सुन्दर पद है एकाज पंग्ती क्यों ही पूरा पद सुनो कितना सुन्दर भाव हमारे वरंदावन में जब किसी के प्राण छूट जाते हैं अच्छा एक और बात कोई योग के व्यक्ती के प्राण छूटें उसी के लिए पद गाया जाएगा ऐसा नहीं वरंदावन किंचित मात्र कोई उसके अंदर गुण ना हूं बिलकुल वैश्नव भाव से इतर हो लेकिन वरंदावन में प्राण त्या गें तो वह सोवाग्य शाली है भाग्य बढ़ो वरंदावन पायो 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 जारज को सुर नर मुनिवन चित जारज को सुर नर मुनिवन चित विधिशंकर सिरनायो विधिशंकर सिरनायो सखीरे भाग्य बढ़ो वरंदावन पायो इतना संदर भाव इस पद में बताया गया है रसिक जन कहते हैं उस परिवार से जिस परिवार का विक्ति चला गया सब रो रहे हैं विलाप कर रहे हैं लेकिन सब रसिक जन कहते हैं शोक संताप करो मति कोई शोक संताप करो मति कोई ताव भलो वर्णियायो ताव भलो वर्णियायो ए श्री रसिक बिहारी की गति पाई रसिक बिहारी की गति पाई धने धने लोग कहायो धने धने लोग कहाय सकी है आग्य बढ़ो अवन पायो आग्य बढ़ो विन दावन पायो आग्य बढ़ो विन दावन पायो यह पद आज भी गाया जाता है यदि कोई रसिक बुर्णदावन में प्राण त्याग दे पर प्राचींकाल में सब के लिए गाया जाता था इतना सुन्दर भाव इस पद में कहते हैं आई मेल्यों परिवार आपनों रसिख जन कहते हैं बोले आज अपने असली परिवार से मिला है बोले कौन? बोले ये वरंदावन में प्राण द्याक के अप्रकट वरंदावन में चला गया ना आज जितने संबंदी इसके यहां हैं भाई, बहें, चाचा, ताओ, आधी जो भी इसके संबंदी हैं ये सब संबंदों में अब सब रसिख जन इसके संबंदी हो गए बाद जब अप्रकट बाद वरंदावन में वो जीवात्मा जाती है तो वहाँ पर उसका स्वागत कौन करते है शिश्वामी हरदाज जी महराज शिश्वामी यही सब उससे अपने-पने संबंद बना अच्छा क्यों रो रहा है पताजी की याद है चल आज से हम तेरे पताजी किसकी याद आ रही है वास्तों में वे सब रसिक जनहीं उसको अपना परिवारी बना लेते हैं और शामा शाम जू विहेरत दो इतना सुंदर भाव है कि वरंदावन में जब कोई व्यक्ति प्राण त्याग देता है तो उसके संबंधियों को उसके असली परिवार से कौन मिलवाता है खोले शामा शाम ही मिलवाते हैं शामा शाम जू विहेरत दोहु सकھی समाज मिलायो जैसे यहां दोनो यूगल सरकार गलवईया डाले है ऐसे ही दोनों की बीच में वह वरंदावन से प्रांड त्यागने वारे वह जीवात्मा को दोनों अपने बीच में रख लें एक तरफ से किशोरी जी गले में गलबाईया डालें दूसरे तरफ से ठाकुर जी डालें और फिर वाकू सब सकी समाज सकी समाज मतलब सब वैश्नवा चाह रहे जो जो वरंदावन से प्रस्थान करके उस अप्रकट वरंदावन में गए हैं उनसे परिचे दौनों करवाते हैं जैसे होस्टल में आने वाले बच्चे को जो होस्टल के टीचर होते हैं वो बाकी के बच्चों से मिलाते हैं न ऐसे ही अप्रकट वृंदावन में दोनों युगल सरकार उस जीवात्मा को कष्ट ना हो इसलिए सबसे मिला वैसे कष्ट होगा क्यों इस अंसार को छोड़ करके कोई युगल जहां विराजे हों वहां और रसिक जनों के बीच में पहुंचा उसको उस्ष्रम होगा क्या उसको कष्ट होगा क्या इसलिए वहिया वृंदावन के रसिक जन कहते हैं भाग के बड़ो वृंदावन पायो अच्छा देखो इन पदों को आप साधारन शब्द मत समझो बड़े बड़े इनमें रहसे चुपें अब यहां से यह नहीं कहा कि भाग के बड़ो जो यहने वृंदावन प्राण ते आगे वो कहरें भाग के बड़ो वृंदावन पायो मतलब वास्तविक वृंदावन पाना तो वृंदावन मे अनतिन स्मास लेना है असली वृंदावन तो वही है तब ही मानो जब दूर्णावन में प्राण छूटे कभी कभी ऐसा मन में भाव आता है जन्म बड़ा दुरलव है वरंदावन में पर जन्म से भी दुरलव मृत्यू है वरंदावन वरंदावन की रज में लीन हो जाएं श्री यमना पुलिन पर बहुत भाव आते हैं वरंदावन इस इक्वल टू श्री जी है श्री जी और वरंदावन दोनों में कोई भेद नहीं है हमारों श्री वरंदावन स्वहिम श्री जी ही है कल हम और शर्विश भिया बात कर रहे हैं तो मन में भाव आयो मैंने की भिया हमारे बंदावन ब्हारी जी, राधा वललब जी, राधा रमन जी सबके दर्शन है किशोरी जी कहा है मंदिरन में ठाकुर जी बैटे है लाडली जी तो विच्रन कर रही है बंदावन में सदा विहार करते रहती है और ऐसा भी होता है न कि कोई जब व्यक्ति बहुत उसको बहुत कार्य होते हैं तो वो अपना एक प्रतिनिधी छोड़ देता है हम आपसे मिलने हैं वोल मैं तो मिलूंगा नहीं मेरा प्रतिनिधी मिल जाएगा मेरा पीए मिल जाएगा तो ऐसे ही वरंदावन जाते हैं तो ठाक किशोरी जी के प्रतिनी धी के रूप में ब्यारी जी मिलते हैं प्रतिनी धी है श्री राधारमन जी राधावल लब जी ब्यारी जी यह सब प्रतिनी धी है हमारी शामाजू के शामाजू कहा है अरे भया सामान ने कितने लोग व्रंदा बन जाते हैं सबसे थोड़ी शामा जू मिलेंगी शामा जू तो उन सब रसिक जन के ध्यान उन सब रसिक जनन के ख्याल रखवे जामे जो अनंत दिनों से शामा शाम की युगल उपासना कर रहे हैं ध्यान कर रहे हैं परन कुटी में बैट करके श्री राधा श्री राधा श्री राधा श्री राधा नाम की द्वनी से अपनो मंगल भाव प्रभाहित कर रहे हैं किशोरी जी तो महां में व्यस्त हैं उन सबन के ध्यान धर्वे में व्यस्त हैं बाकी भीड इतनी वरंदावन में आ रही है सब रसिक थोड़ी हैं सबसे मिलवे की काजि ठाकुर जी छोड़ रखे तुम्हीं मिलो जो रसिक शरोमणी है जो रसिक श्रेणी के हैं किशुरी जी तो उनके ध्यान में व्यस्त हैं उनको ध्यान दर उनको ध्यान लगा रही है उनको ध्यान कर रही है तो ऐसी हमारी शामाजू और ठाकूर जी दोनों के योगल भाव को हम आप सब लोग श्रमन कर रहे हैं और लीलाएं तो हम सुनते ही हैं सुनेंगे कल हमने दूद दोहिन लीला सुनी आज भी कोई लीला सुनेंगे ही पर उसे पूर्व कुछ भाव श्री जी के उस अद्भुत रूप के बारे में हम श्रवन करें एक बार श्री नारज जी महराज हिमाले पर महादेव के पास गए बहुत ध्यान से सुनना महादेव के सनमुक नारज जी महराज बैठे थे आदेव आजिदेव महादेव अत्यंत सुक में ध्यानस्त बैठे थे पर जैसे नारज जी महारा जाए तो नारज जी को देखकर के महादेव के नेत्र खुल गए और स्वागत सत्कार किया बठाया वो लब राजो और कैसे हाल चाल पूछे लेकिन श्री महादेव के मुख की आकरती से नारज जी अनुमान लगा पा रहे थे कि महादेव कुछ पूछना चाह रहे हैं कुछ जिग्यासा है शायद इनके हिर्दे में कुछ जानने की अभिलाशा है व्यक्ति का परिचे तीन वस्त्वों से होता है नेत्रम, वक्त्रम, विकारेण हमारे सास्त राग्या करते हैं कि किसी भी व्यक्ति से मिलो सबसे पहले उसके नेत्रों पर ध्यान लगाओ यदि नेत्र बहुत ज़्यादा चंचल है बहुत जल्दी जल्दी गूम रहे हैं कभी यहां कभी महां तो समझो कि इसका मन जो है वो थोड़ा सा विचलित है दूसरा वक्त्रम उसकी वानी सुनो यदि बहुत ज़्यादा बोल रहा है संसारी चर्चाओं में कुछ ज़्यादा ही रूची रख रहा है तो समझ लेना उसकी बुद्धी स्थिर नहीं है और विकारेण चलना फिरना उठना बैठना यदि इन सब में भी स्थिरता नहीं है मर्यादा नहीं है तो समझ जाना कि इसका खान पान शुद्ध नहीं है आप हमारे व्रंदावन के रसिक जनों को देखो उनके मुख की आकरती उनके बैठने के चलने के ढंग पर ही हम लोग नुच्छावर हो जाते है और कई लोग हैं बड़े-बड़े मापरुषबने गुमते हैं लेकिन उनके चेहरे की आकरती नित्रों का चंचलपन और वानी की दूशित तासी पता चल जाता है कि स्थिरता नहीं है एर्दे में हम से पूछा हम तो दुनिया बर में जाते है सामने वाला व्यक्ति प्रणाम जिस आकरती से वो प्रणाम करता उससे पता चल जाती है कितने पानी में आज कल प्रणाम की बड़ी एक हाथ से प्रणाम और एक हाथ से भी कई लोग चरण नहीं छूते गुटने के ऊपर ही छूतेते महाराजी तो नेत्रम वक्त्रम विकारेण इससे पता चल जाता है यदि कोई शुरुधी होगा मतलब कोई विद्वान होगा तो वो आपके नेत्रों से वानी से और आपके आकार विकार से पहचान जाएगा कि आप कैसे हो नारज जी महाराज समझ गए ए महादेव आपके हरदे में कोई जिग्यासा है क्या सोचो महादेव के हरदे में भी जिग्यासा होती है महादेव बोले हाँ एक जिग्यासा तो है बोले क्या जिग्यासा है बोले जिग्यासा ये है कि मैंने नारायन के खूब दर्शन किये विश्णु रूप के दर्शन किये उनके विराट रूप का मैंने दर्शन किया संग चक्रगदा पद्म चत्रभुज रूप का मैंने दर्शन किया विमत्स बनके आए मैंने दर्शन किया विकूर्म बनके आए मैंने दर्शन किया हर स्थती में मैंने दर्शन किया दर्शन का मतलब क्या होता है नारत हिरदे स्थिर हो जाना एक बार देख लिया तो बस लगा कि अब इसके बाद कुछ बचाई नहीं है ये स्थती मेरी अभी तक नहीं आई है मैंने अनेक रूप नारायन के देख ली लेकिन इस्थिरता अभी तक मतलब बार बार जिग्या सा होती है और कुछ देखूँ और अच्छा देखूँ और कुछ एक ठोर नहीं मिली है मुझे मेरी इच्छा है उस रूप के दर्शन करने के कैसा रूप तब महादेव कहते है मुझे उस रूप का दर्शन करना है जो परमानन्द को प्रणान करे और इसा स्वरूप जो इन सब स्वरूप को भी अपने उपर नियोच्छावर कर लेता हो मतलब कौन-कौन से स्वरूप चत्रवुज रूप, विराट रूप, मज़ रूप, कुर्म रूप, नरशिंग रूप ये सब भी उसके उपर नियोच्छावर हो जाते हैं निरगुणम निश्कम्यम सांतम यद्हेति विदुवधा तदहं द्रिष्टुमिच्यामे चक्षुभ्याम परमेश्वर निरगुणम निश्किर्यम सांतम यद्हेति विदुर्वधा तदहं द्रिष्टुमिच्यामे चक्ष्यम्याम परमेश्वर मुझे ऐसे रूप का दर्शन करना है सीधी बात पूरा वेद क्यों सुनाऊं शंकर जी कह रहे हैं जिसको देखने के बाद कुछ और देखने की इच्छाई ना रहे मेरे मीतर ऐसा रूप मुझे देखना है नारज जी बोले आपने ये जग्यासा ठाकुर जी से कही बोले उनसे कहने की मेरी हिम्मत नहीं हो रही क्यों? बोले ये जितने रूप दारन करते हैं हर बार मेरे कहने पर ही तो करते हैं आपको ऐसे देखना चाता हूँ अब आपको इतने सारे रूप धारन कर चुके हैं मुझे भी लगता बिचारे परिशान हो जाएंगे इसलिए मेरी इच्छा नहीं है बोले नहीं नहीं अब चलो तब नारेज जी और शंकर जी दोनों ने जाकर के ठाकुर जी से प्रार्थना की यहे नात हमारे महादेव कुछ जिग्यासा कर रहे है बोले कैसी जिग्यासा है बोले आपके ऐसे रूप का दर्शन करना है जिसके बाद नेत्रों को कुछ देखने की इच्छा ही ना रहे ठाकुर जी बोले भईया ऐसा रूप तो एक एई है जा रूप को देख करके मैं शाम सुन्दर भी और कोई कुना देखनो चाहूं वो रूप और वो रूप कौन का है यस्या कदापि बसनां चखलेन नोप आहा ठाकुर जी वरण कर रहे हैं वो रूप कैसो है आज हम थोड़े अपने रसिक जनों के भी कुछ भाव लेके आए जो वैश्नव जनों ने बताएं हैं स्वेम ठाकुर जी बता रहे हैं कि ऐसे कैसे कैसे रूप हैं जन पर वे स्वेम नियोच्छावर हो जाते हैं तब ठाकुर जी वरणन करते हुए कहते हैं पिश्लो के ही चलोगो पिश्वरी जी कह रहे हैं भाईया हमारे रूप को वरणन न आए सके जा रूप के अर्थ बता देते हैं बोल रूप की तो बहुत दूर की बात है महादेव ये रूप ऐसो है कि जिनके वस्तर को इश्पर्ष करके वायू भी यदि हमारो इश्पर्ष कर ले तो हमारो रोम रोम आनंदित है जाए ऐसी ब्रशुभान उनंदिनी श्री किशोरी जी श्री राधारानी ही ऐसी एक मात्र हैं जिनके रूप को देखकर के आपके नित्रन को ठोर मिलेगी आप किसी और को देख नहीं पाओगे फिर ऐसा उनको रूप है वस्तर की शोभा नहीं है लेकिन वस्तर जब वो धारन कर लेती है तो वो वस्तर भी शुशोबित हो जाता है इक्त्र की शोभा नहीं है श्रिंगार की शोभा नहीं है शोभा हमारी श्री जी की है जब वो धारन कर लेती है तब वो वस्त्र भली साधारन हो श्रिंगार साधारन हो इक्त्र साधारन हो लेकिन किशोरी जी के धारन करती उसकी उपमा अनन्त हो जाती है अवतार पर पड़ी है हमारे उस कुष्ण रूप को भी अत्यंत शोवनिये बनाने वाली ऐसी श्री जीव को जब आप देखोगे तब आपके मन को ठोर मिलेगी महादेव गुटनों के बल बैठ गए बुले कि कैसे हूंगे उनके दर्शन बुले उनके दर्शन के लिए वो तो बड़ी सहज हैं बड़ी सरल हैं कृपा करती हैं बस पुकारनों तो थोड़ो पड़े वो ना आपको पुकारो आएंगी श्री जी दर्शन देंगी हमारे आप विश्वास माने और कही लोग जानते भी हूंगे श्री जी का जितना गायन देव आदी देव महादेव ने किया उतना किसी ने नहीं किया राधा करपा कटाक्ष कौन गा रहे हैं महादेव गा रहे हैं रादा सहस्वनाम, गोपाल सहस्वनाम आधी आधी कितने भावों में स्वेम श्री महादेव ही श्री जी के रूप को उजागर करते हैं और किसी में सामर्थी नहीं ऐसे महादेव श्री जी को पुकारते हैं श्री जी का इस्मरण करते हैं और जब श्री जी का दरशन उनको हुआ इसलिए महादेव अत्यन्त रूप से जहां भी कहीं बैटे हैं तो उनके मुख की आकृती दिखाई नहीं है लिंग के रूप में पूरे भारत में विराजमान हैं क्यों वो समाधिस्त शिव हैं किसकी समाधी में हैं हमारे श्री जी के सबसे बड़े उपासकी महादेव हैं जब से देखी हैं अब्रिशवानुजा तब से ही समाधिस्त वैटे हैं एक आकार रूप में रहते हैं और सदा भीगे देव हैं सबसे प्रारतना करते हैं बिगाते रहो हमको हमारे उपर जल डालते रहो मैं तो अपनी एक निजबात बताऊ दुनिया के लोग महादेव के मंदर में जाकर करके ओम नमस्षिवाय के के जल चड़ाते होंगे हम तो श्री राधा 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 यह करकर के जल चड़ा में और अपनी एक बिल्कुल वास्तविक्ता बताऊ काशी में मेरी कथा थी कुछ दिनों पूर्व तो कथा करके मैं जैसे ही वापस आने लगा कहीं और जा रहा था कथा करने अंतिम दिन था कथा कर कथा करके रात्री में ट्रेन पकड़नी थी तो हमने की एक बार महादेव को प्रणाम करें आए उस दिन पता नहीं कोई उत्सव था जाने सौंवार था इतनी भीड मंदर में कि महाराज बी आईपी भी बी आईपी सब एक बराबर दर्शनी नहीं हो में कभी पुलिस कहें महां से आओ कभी कहें महां से आओ इधर से आओ ट्रेन का समय हो रहा था हमने की शिकर को प्रणाम करके चले जाते हैं भईया आप दर्शन तो वीतर होंगे नहीं लेकिन शिकर को प्रणाम करते करते मन में भाव आ रहो भूल गए हैं वरंदावन में हम ब्रजवासीन ने रोकवेत मना कर दियो तुमको जब महारास हो रहा था आए थे आप तब हम ब्रजवासीन ने रोक दियो बोले बाबा पहले गोपी बनो तब ही वीतर प्रवेश मिलेगो हम ब्रजवासी ने तुमको ब्रज में प्रवेश दियो और आज हम ब्रजवासी तुम्हारे बिना दर्शन के जा रहे हैं सत्य बात बता रहा हूँ मैं चीक है शिकायत करूँगो तुम्हारी जाके ललता विशाखा थे शिकायत करूँगो श्री जी ते हम ब्रजबासी गए काशी मुझा कथा करी दर्शन कर वे गए और बावा इतनों अंकारी है गो हमें दर्शनी नहीं दे रहो बीड में बैठो है बस इतना कह करके मैं देखेंगे आप की आई हो तुम ब्रंदावन में जैसे उठके जाने लगा इतने महीं पीछे से पुजारी जी आ रहे तो वो एकाथ दिन कथा में आये थे तो उन्होंने कथा सुआ अरे ब्याश जी आप मैंने कि हाँ मैया हो गई कथा मैंने यहाँ बस जा रहे है दर्शन मैंने कि कहा देखो इतनी भीड पुलिस कह रही है महा से आओ दर्शन रुक गए होंगे उस तमें हमको बला लिया अभी तरह उन्हें ना ना ब्रजबासी आओ भया अरे सौरी गल्दी छमा ऐसी शामा जूक के परम उपासक है देव भी नहीं है देवों के भी देवों के भी देव महा देव वो जिन श्री जी के चरणों का इस्त्मरण करते हैं तो सोचो श्री जी कौन है आजकल के लोग फालतु सिनेमा देखते हैं उसके बाद वर्णा बनाते हैं आपको श्री जी समझ आ जाएंगी आपको ये अद्भुत प्रेम ये समझ आएगा कभी कभी नहीं आ सकता अद्भुत प्रेम के रस स्वरूपा हैं हमारी शामा जी हमारे ब्रज में एक अद्भुत बिहारी जी के सेवक हुए उनका नाम दश्री बिहारिन देव जी बिहारी दास जी को प्रथम दर्शन योगल सरकार का कैसे हुआ इसकी बड़ी अद्भुत कथा हमारे हरिदासी परंपरा के वैश्न वुजन सुनाते हैं इतना सुन्दर वरनन है हमारी सामानने कथाओं में आने वाले लोग अगर इस कथा में आएंगे तो हो सकता उनको एकाद बात समझ वहीं नहीं आवे मारे जी कैसी कहां की चर्चा कर रहे है भईया ये निकुंज नहीं है ये कुंज नहीं है ये निप्रत निकुंज है यहां तो अलगी चर्चा है श्री बिहारी देव जी बिहारी जी की सेवा करते थे पहले बिहारी जी ग्रहस्तों से सेवा नहीं करवा रहे अभी तो सद ग्रहस्त गुसाई परिवार सेवा करते हैं पहले तो बिहारी जी सन्यासियों से और विरक्तों से सेवा करा रहे थे तो बिहारिन देव जी बिहारिन दाश जी बिहारी जी की सेवा करते थे और सेवा करते हूँ उनके मन में एक ही भाव रहता था कि हे बिहरी जी कब मिली हैं वै सक्खी सहेली हरीवन्शी हरीदासी हरी हम कब होंगे ब्रजवासी ये बिहारिन देव जी का भाव इसलिए कि हमको प्रकट व्रिंदावन कब मिलेगा जहां स्वेम श्री हरीदास जी विराजने जहां स्वेम आचार्य चरण विराजते हैं उस व्रिंदावन का दर्शन कब होगा जहां आप युगल स्वरूप धारन करके विचरन करते हो जहां यमुना में जल नहीं केशर युक्त सुगंदित जल बहता है जहां पर यमुना के तदपर रेणुका की बालू नहीं मुडियों की बालू है जहां पर विरंदावन में ब्रक्षों पर कोयल चहकती नहीं है चिडियाँ चहकती नहीं श्री राधा श्री कृष्ण नाम द्वनी प्रकट करती हैं जहां पर जिस अपरकट विरंदावन में रहने वाले मानवों का भोजन पानी केवल आपके दर्शन मात रहें उस विरंदावन का मुझे कब आस्वादन होगा अपरकट विरंदावन का थोड़ा भाव समझो अपरकट विरंदावन में यमुना जी नहीं बेती है अप्रकट बुन्दावन में जो दर्शनार्थी ब्रमण करते हैं वो कहीं भोजन पानी करने के लिए बैठते नहीं है उनका भोजन पानी आस्वादन सब कुछ श्री प्रियालाल जी के दर्शन है उची उची एटारियों पर वैश्नव जन खड़े हो करके केवल निहारते कहां शामा शाम की लीला चल रही है तुरंट दोडकर के वहाँ पहुच जाते हैं और पहुच करके ऐसे बैठते हैं कि उनको विक्षेप न न केवल उनका दर्शन करना ही उनका सर्वस्व है शुबषारिन देव जी बहारी जी की सेवा करते हुए बोले है नाथ मुझे भी उस अप्रकट वृंदावन में ले चलो नित्ती ये प्रार्थना करते थे बिहारी जी से एक दिन बिहारी जी ने सुन ले और शुबिहारी दाश जी यमनार के तट पर सुबह सुबह भोर में दातुन कर रहे थे और दातुन करते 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 सुगंधी आने लगी रेनुका मनियों में बदल गई यमना जी का जल हलका हलका पीत वरण का हो गया अद्भुत सुगंधी यमना जल में से आने लगी ब्रक्षों पर बैठे हुए पशुपक्ची सवराधा कृष्ण नाम उच्चारित करने लगे रसिक जन दोड़ दोड़ करके ठाकुर जी के दर्शन की अविलाशा से गूमने लगे इतने में ही सघन कुझ दिखाई दिया और सघन कुझ में दोनों युगल सरकार एक दूसरे के गले में गलवईयां डाले चलते हुए आ रहे हैं ये बिहारिन दाज जी को दर्शन हुआ और उन्होंने इस पद में उसका वर्नन किया बिहरत शब्द समझेगा हम ज़्यादा व्याख्या नहीं करेंगे लेकिन आप प्रयास करना की समझो कैसा रूप है बिहरत लाल बिहारिन दो यमनाजी के तीरे तीरे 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 अद भूते आखंड मन्डल भूव पर बरभामेने भूज भीरे तीरे अद भूते आखंड मन्डल भूव पर बरभामेने भूज भीरे तीरे तामे द्वे शशी शवत सुधाश्नम जलकन मुख छवी नीरे नीरे जलकन मुख छवी नीरे नीरे उपजत कीरन कपोल भी मले हसी लस दस नाम ली हीरे हीरे विचार करो बंदु चिंतन करो शामा शाम एक दूसरे के गले में गलोईयां डाल करके चलते भई आ रहे हैं मंद मंद मुस्कुरा रहे हैं सुरी की किरण परने पर दोनों के मुकमंडल पर छोटे छोटे प्रश्वेत के बिंदू है मुस्कुरा रहे हैं तो गालों पर कपोल भी ऐसे चमक रहे हैं दो दो चंद्रमा प्रकट हो गए हो जब मुस्कान प्रकट हो गए तो ऐसे लगए कि मानों दात नहीं हीरे जैसे दाने दात हैं दोनों युगल विहारी के बिहरत लाल विहारी ने दो या मुना जी के तेरे बिहरत लाल विहारी ने दो या मुना जी के तेरे तेरे कुझ गगन घन अलग बदरिया चलत परस पर सीरे सीरे चलत परस पर सीरे सीरे कुझ गगन घन अलग मदरिया चलत परस पर सीरे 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 चलत पराज पराज सीरे सीरे लोचन चारूं चकोरच तेहत लोचन चारूं चकोरच तेहत विवत धीर न धीर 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 विवत धीर न धीर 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 दोनों युगल सरकार मधूर चाल चलते भै आ रहे हैं तभी जोर की हवा ब्यार भै तो श्रिक किशोरी जी की अलकावलियां मुकमंडल पर आ जाती है तो ऐसा लगता है मानो पुर्णमा की चंद्रमा के आगे बादल आ गए हूं वह भी उसकी शुवा बढ़ा रहे हैं लोचन चारूं चकोरच तेहत पिवत अधीर न धीरे धीरे किशोरी जी शाम सुंदर को देख रहे हैं परन्तु नेत्रों का भी एक समय होता है नेत्रों की भी एक अधी होती है उससे जादा देख नहीं सकते जैसे जीव को पानी मिलने पर प्यास भुझ जाती है ऐसी नेत्रों को भी दर्शन मिलने पर द्रश्टी शान दो जाती है परन्तु यहां पर ऐसी स्थिती है कि जतना पानी पी रहे हैं उतनी प्यास और बढ़ रही है थाकुर जी जितना शाम सुंदर जितना किशोरी जी को देख रहे हैं उतनी ज्यादा इच्छा और प्रगट हो रहे हैं कि और देखूँ और ऐसे ही हमारे शाम सुंदर जब किशोरी जी को देख रहे हैं तो उनके नेत्र और प्यासे होते जा रहे हैं किशोरी जी को देख रह श्री बिहारिन देव जी को दिख रहा है बिहारिन देव जी को दिख रहा है जी को दिख रहा है ओमगी मेलते अनुई राग नवल बर ओमगी मेलते अनुई राग नवल बर ओमगी मेलते अनुई राग नवल बर कल कुंदाला चल बीरे बीरे कल कुंदाला चल बीरे बीरे कल कुंदाला चल बीरे बीरे श्रीम हारी दासी सुर्जत नाही श्रीम हारी दासी सुर्जत नाही उरजी अरून पट बीरे बीरे उरजी अरून पट पीरे बीरे उरजी अरून पट पीरे बीरे विहरत लाल बिहारे दो欸 विहरत लाल बिहारे डून पट प्रियरे बिहरत लाल बिहारिन दो यमुनाजी के तेरे बिहारी दास सुरज़त नाई उरज अरुन पट पीरे पीर श्री बिहारी दास जी की स्थिती कैसी है नेत्रों से नेत्र मिल रहे हैं श्री जी और शाम सुन्दर के नेत्र एक दूसरी की प्यास बुजा रहे है कानों के कुंडल यहाँ श्री जी के वहाँ शाम सुन्दर वे भी मिल रहे है दोनों के हस्तकमल एक दूसरे से मिल रहे है अरे औरों की बात छोड़ो यहां ठाकुर जी को पीरो पटका और श्री जी की गुलावी चुनुरी भी एक दूसरे से मिल रही है और इन सवन के बीच में उर्जे पड़े है श्री बिहारिन दाज जी ऐसे उर्जे ऐसे उर्जे तीन दिन तक दातुन करते रहे यमना जी के तड़ पर बैठे बैठे और तीन दिन तक वहाँ निदिवन राज में बिहारी जी के दर्शन ही नहीं हुए क्यों बिहारी दाश जी सेवा करते थे और वो तीन दन से महीं अमना पुलिन पर बैठे अब प्रकट वरंदावन का दर्शन कर रहे हैं